दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों mix question series number 25 है और ये हमारी सीरीज है कंप्यूटर की, जिसमें एमसीक्यू टाइप के टोटल 25 क्वेश्चन है और ये question UPPCL JMRC exam based है। तो बात करेंगे इन क्वेश्चन में, ये कंप्यूटर से संबंधित 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, लाइक शेयर भी करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको भी सब जरूर सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के हमारे क्वेश्चन फर्स्ट की। क्वेश्चन फर्स्ट आपके सामने स्क्रीन पे है और क्वेश्चन फर्स्ट में आपसे पूछा जा रहा है, मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक है। अगर हम बात करें एक मानव की और एक कंप्यूटर की, और दोनों में अगर तुलना की जाए तो किसकी गति अधिक है, तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन बी मानव मन। मानव मन की जो गति है वो कंप्यूटर की तुलना में अधिक है। और अब हम चलते हैं, बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन सेकंड, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है। तो बात कर रहे हैं जो चुंबकीय डिस्क होती है उस पर किस पदार्थ की परत चढ़ी होती है, और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन ए आयरन ऑक्साइड। चुंबकीय डिस्क पर आयरन ऑक्साइड पदार्थ की परत या उसका लेप किया जाता है। और चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है three. Question three, question three सबसे तेज कंप्यूटर होता है। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि सबसे जो फास्ट कंप्यूटर है वो कौन सा है, और यहाँ पे हमारा आंसर है option D super computer. Super computer है वो सबसे तेज है, या हम यूँ कहें कि सुपर कंप्यूटर है इसकी जो कि कार्य करने की गति और इसकी जो क्वालिटी है वो सर्वोत्तम गुड क्वालिटी है। और चलते हैं, बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर। क्वेश्चन फोर, कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनती है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो कंप्यूटर है उसमें जो आईसी चिप लगी होती है और वो आईसी चिप बनी होती है, यहाँ पे ऑप्शन डी सिलिकॉन की बनी होती है। कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाली जो आईसी चिप होती है वो सिलिकॉन की होती है। चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फाइव।
क्वेश्चन फाइव में कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको हम सीपीयू कहते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू का फंक्शन है। तो यहाँ पे, यहाँ ऑप्शन सी गणनाएँ और प्रोसेसिस करना। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का जो फंक्शन या कार्य है, सीपीयू का जो कार्य है वो गणनाएँ और प्रोसेसिंग करना है। और अब हम चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो आगे क्वेश्चन नंबर है six. Question six, digital computer किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो अब हम बात कर रहे हैं डिजिटल कंप्यूटर के कार्य सिद्धांत की, और यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन बी गणना। डिजिटल कंप्यूटर है ये गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो इससे पहले वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इसको भी सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन सेवन, मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को कैसे मापा जाता है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को मापने के लिए, और यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन बी डायगोनली द्वारा कंप्यूटर मॉनिटर के डिस्प्ले को मापा जा सकता है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन एट, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है? तो बुनियादी कहे तो मूलभूत, या हम यूँ कहें कि जो कंप्यूटर का कार्य नहीं है, मुख्य कार्य नहीं है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन बी, टेक्स्ट को स्कैन करना। टेक्स्ट को स्कैन करना कंप्यूटर का कार्य नहीं है, जबकि डाटा को प्रोसेस करना, इनपुट को एक्सेप्ट करना और डाटा को स्टोर करना, ये सभी कंप्यूटर के कार्य हैं, लेकिन टेक्स्ट को स्कैन करना ये कार्य नहीं है। चलते हैं, बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नाइन में विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर, और ऑप्शन सी 1976 में बना था। विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर 1976 में तैयार किया गया था। और चलते हैं, बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है टेन। क्वेश्चन टेन में कंट्रोल, शिफ्ट और एल्ट कौन सी कुंजियाँ कहलाती है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो कंट्रोल, शिफ्ट और एल्ट है ये मॉडिफायर कीज कहलाती है। ये कंट्रोल, शिफ्ट और एल्ट है ये मॉडिफाइज कीज होती है। चलते हैं, बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन हमारे पास है इलेवन।
क्वेश्चन इलेवन, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? तो अब हम बात कर रहे हैं कि गणना और तुलना करने के लिए कंप्यूटर का कौन सा भाग है वो सक्रिय होता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है option C, A L U, arithmetic logic unit. और ये कंप्यूटर में गणना और तुलना के लिए सक्रिय होता है। और चलते हैं बात कर लेते हैं, तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व, इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो आपको जो सर्च इंजन नहीं है वो अलग करना है और यहाँ पे हमारा answer option D. Wolfram Alpha ये सर्च इंजन नहीं है, गूगल, याहू और बाइदू ये तीनों ही सर्च इंजन है। और चलते हैं बात कर लेते हैं, तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। बात करेंगे थर्टीन की। क्वेश्चन थर्टीन में ईडीपी क्या है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं ईडीपी का, और ईडीपी का जो आंसर है तो यहाँ पे हमारे पास आंसर है option D, electronic data processing. EDT, EDP की जो फुल फॉर्म है वो इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग है। और चलते हैं बात कर लेते हैं, तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन, गणना संयंत्र अबेकस का आविष्कार किस देश में हुआ? तो बात कर रहे हैं जो गणना संयंत्र है और ये जो अबेकस है इसका आविष्कार चीन ने किया है। ऑप्शन सी करेक्ट है, अबेकस का आविष्कार चीन में किया गया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है फिफ्टीन नंबर, और बात करेंगे क्वेश्चन फिफ्टीन की, तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि व्यक्तिगत कंप्यूटर हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस है। व्यक्तिगत कंप्यूटर हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस है वो है ऑप्शन ए फ्लॉपी डिस्क। एक व्यक्तिगत कंप्यूटर जिसको हम पर्सनल कंप्यूटर कहते हैं, और इसके लिए जो सबसे उपयुक्त और साधारण जो स्टोरेज डिवाइस है वो है फ्लॉपी डिस्क। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन की अगर बात की जाए तो खेलना किससे आसान हो जाता है? अगर हम बात करें खेलना किससे आसान हो जाता है तो हमारा आंसर है जॉयस्टिक। जॉयस्टिक से खेलना आसान हो जाता है। और अब हम चलते हैं बात कर लेते हैं, तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन।
सेवनटीन में प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग है। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे प्रोसेसर के भाग, जो मुख्य भाग होते हैं वो तीन होते हैं, और वो तीन कौन-कौन से हैं? तो यहाँ पे हमारा आंसर है option B, A L U, control unit और register. A L U arithmetic logic unit है और कंट्रोल जिसको सी यू कहते हैं और रजिस्टर, ये तीनों ही प्रोसेसर के मुख्य भाग है और प्रोसेसर सी पी यू कहलाता है। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 18। क्वेश्चन 18, फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है? तो बात कर रहे हैं जो फ्लॉपी डिस्क है वो किस प्रकार की मेमोरी है, और ये है एक एक्सटर्नल मेमोरी। फ्लॉपी डिस्क है वो एक एक्सटर्नल या आंतरिक मेमोरी है। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 19। क्वेश्चन 19, कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय कौन सी होती है? तो हम बात कर रहे हैं कि किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में जो बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा होती है वो होती है लोगो। लोगो भाषा प्रयुक्त की जाती है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 20। तो क्वेश्चन 20 में पहले हम क्वेश्चन को रीड करते हैं। कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किया था। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो कंप्यूटर की बुनियादी संरचना है इसका विकास किसने किया था, और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन सी, चार्ल्स बेबेज ने। कंप्यूटर की जो बुनियादी संरचना है इसका विकास चार्ल्स बेबेज ने किया था, या हम कह सकते हैं सर्वप्रथम कंप्यूटर का जो विकास है वो चार्ल्स बेबेज ने किया था। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 21। क्वेश्चन 21 में किस पर प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट होता है? तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि वह कौन सा प्रिंटर है जिसके द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंटर हो, प्रिंट होता है। और यहाँ पे हमारा option D, answer option D है लाइन प्रिंटर। लाइन प्रिंटर के द्वारा एक स्ट्रोक से एक ही अक्षर प्रिंट हो पाता है। और चलते हैं बात कर लेते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है 22। क्वेश्चन 22 में एनालिटिक इंजन का निर्माण किसने किया था? तो हम बात कर रहे हैं एनालिटिक इंजन के निर्माण की, और यहाँ पे हमारा answer option C Charles Babbage ने। एनालिटिक इंजन का निर्माण चार्ल्स बेबेज ने किया था। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, तो क्वेश्चन नंबर है 23। तो आइए क्वेश्चन रीड कर लेते हैं।
कोडा तर्क एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किस प्रोग्राम का रूपांतरण है? जो कोडा तर्क प्रोग्राम है वो कौन से कंप्यूटर प्रोग्राम का जो रूपांतरण है? और यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन है ऑप्शन डी, कोडातरण से मशीन तक, कोडातरण से मशीन तक का ये रूपांतरण है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर बनता है ट्वेंटी फोर। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस से है। तो बात कर रही हैं सबसे जो कॉमन स्टोरेज है वो कौन सी प्रकार की स्टोरेज है? यहाँ पे ऑप्शन सी मैग्नेटिक स्टोरेज है। मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस है, ये सबसे कॉमन प्रकार की डिवाइस है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है ट्वेंटी फाइव और क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव में आपसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव LCD का पूरा नाम क्या होता है? तो बात कर रहे हैं एलसीडी के पूरे नाम की, तो यहाँ पे answer A liquid crystal display, ये एलसीडी है और इसका नाम लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले है। तो दोस्तों इसी के साथ में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर करते रहें। अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।